Welcome everyone. आज मैं आपको अलंकार का साधारण अर्थ बता रही हूँ। अगर आप अलंकार के साधारण अर्थ को समझ जाते हैं तो हिंदी भाषा का जो पेपर है उसमें कई सारे प्रश्न आपको अलंकार के मिलेंगे और आप इसे इजीली समझ जाएंगे तो आपको वह प्रश्न हल करने में बहुत ही आसानी होने वाली है। तो इसलिए आप वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा और अंत तक देखिएगा कि अलंकार का साधारण अर्थ क्या है। किसी भी वस्तु की या व्यक्ति की शोभा बढ़ाना, उसकी सुंदरता को बढ़ाने के लिए जिसका प्रयोग होता है उसे कहते हैं अलंकृत करना। लोक भाषा की यदि बात करें तो उसमें अलंकार का मतलब होता है गहना या कोई आभूषण। जिस प्रकार से हम ज्वेलरी को धारण करते हैं उसी प्रकार यहाँ पर अलंकार का तात्पर्य होता है ज्वेलरी। और महिलाएं अपने सौंदर्य को बढ़ाने के लिए भिन्न-भिन्न प्रकार के गहनों का प्रयोग करती हैं या ज्वेलरी का प्रयोग करती हैं। उसी तरह से कवि जो होता है, लेखक या कवि, पोएट जो होता है, वो भिन्न-भिन्न प्रकार के अलंकारों का यानी गहनों का प्रयोग करके कविता की शोभा को बढ़ाने का प्रयास करता है, जिससे कि श्रोता को या पढ़ने वाले को उसका रस प्राप्त हो, आनंद प्राप्त हो। कंगन से हाथ की, कुंडल से कान की और हार से गले की शोभा बढ़ती है, आप सभी जानते हैं। ये सब मिलकर के शरीर को सौंदर्य और आकर्षण प्रदान करते हैं। ठीक उसी प्रकार से अनुप्रास, उपमा आदि अलंकार सभी मिलकर के कविता को आकर्षक और प्रभावशाली बनाते हैं। कभी किसी शब्द विशेष का प्रयोग कविता को चमत्कार प्रदान करता है तो कभी अर्थ का प्रयोग। इसीलिए अलंकार दो तरह के होते हैं, जिनकी बात हम अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you for watching. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कीजिए जिससे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल जाएं। Thank you.